जय हिंद। इस वीडियो में लोग isf limited company के बारे में बात करेंगे। इसको शॉर्टकट में ISFL के नाम से भी जाना जाता है। पिछले काफ़ी समय से इस कंपनी का शेयर प्राइस सुस्त पड़ा हुआ था, लेकिन अचानक से एक विस्फोट हुआ और इस कंपनी का शेयर प्राइस रॉकेट की रफ्तार से आसमान की तरफ भागा। बहुत कमाई कराई अपने निवेशकों को, लेकिन पिछले कुछ दिनों से अब इस कंपनी का शेयर प्राइस लगातार डाउन जा रहा है। ऐसे में जो लोग काफ़ी मोटी कमाई इस कंपनी में कर लेते हैं वो घबराए हुए हैं। उनकी क्यूरी थी कि इस स्टॉक के ऊपर एक पार्टिकुलर वीडियो लेकर आइए और बताइए कि स्टॉक का प्राइस सब नीचे क्यों जा रहा है और क्या ऊपर उठने के दोबारा चांसेस हैं कि नहीं। तो आइए इस वीडियो में इन्हीं सब मुद्दों पर एकदम आसान भाषा में बात करने की कोशिश करते हैं। देखेंगे इस स्टॉक का नाम है isf ord share। इसको isf limited या ISFL शॉर्टकट में इस नाम से भी जाना जाता है। देखेंगे तो एक फाइनेंस सेक्टर की कंपनी है और एनबीएफसी कंपनी है, अर्थात नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी है। इन दिनों इस तरह की कंपनी का कारोबार काफ़ी अच्छे से फल फूल रहा है, क्योंकि एनबीएफसी जो कंपनियां होती हैं काफ़ी कम तामझाम में आसानी से आपको लोन प्रोवाइड करा देती हैं, कम ब्याज में भी, और आपका काम अच्छे से चल जाता है। देखिए मार्केट कैप है इसका 155 करोड़ रुपया, यानी कि एक पेनी स्टॉक है, यह तो आपको पता है, तभी इतना हाई शेयर प्राइस बढ़ गया है। और शेयर प्राइस है सोलह रुपया तीस पैसा लास्ट ट्रेडिंग सेशन के दौरान का शेयर प्राइस है। और देखेंगे तो चार पॉइंट नौ छः परसेंट की गिरावट इसमें हुई है। ऐसा गिरावट पिछले कई दिनों से चल रहा है, क्योंकि लगभग एक सप्ताह से यह स्टॉक अभी लोअर सर्किट में चल रहा है। हाई लगा चुका है इकतीस रुपये पाँच पैसा का, और यह हाई इसी साल इसने चार अप्रैल के चार अप्रैल के दिन लगाया था, और चार अप्रैल के बाद से हाई लगाने के बाद शेयर प्राइस कंटिन्यूअस डाउन जा रहा है। अब ऐसा क्यों हो रहा है यहाँ समझिए। इसका जब आप मैक्सिमम चार्ट देखेंगे तो साल 2006 से लेकर साल 2021 यानी पिछले साल के स्टार्टिंग तक इसका शेयर प्राइस एकदम सुस्त पड़ा रहा और इसका शेयर प्राइस पैसों में चल रहा था, तीस पैसा, पचास पैसा, कभी चौरासी पैसा, बहुत बढ़ा तो एक डेढ़ रुपये के आसपास हो गया। लेकिन लगभग इसको कह सकते हैं कि पंद्रह सोलह सालों तक स्टॉक का प्राइस एकदम एक रुपये से भी कम में रनिंग करता रहा। पिछले साल से यानी कि मतलब 2021 मई से मान लीजिए इसमें तेज़ी आना शुरू हुआ, और खासकर दिसंबर 2021 से इसमें स्ट्रॉन्ग तेज़ी आना शुरू हुआ, और 4 अप्रैल के बाद से इसमें शेयर प्राइस इसका डाउन जाना शुरू हुआ है। अब समझिए ऐसा क्यों होता है। अगर यह स्टॉक बहुत अच्छा होता, अगर इसका फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग होता, तो क्या यह पंद्रह साल तक शेयर प्राइस सुस्त पड़ा रहता? क्या पंद्रह साल तक कंपनी का शेयर प्राइस पैसों में ही घूमता रहता? नहीं। इसका मतलब ये हुआ कहीं ना कहीं ऑपरेटर्स के द्वारा इसके शेयर प्राइस को बढ़ाया गया है और ऑपरेटर्स ने अच्छी खासी अपनी कमाई कर बना ली है। और हालांकि सिर्फ ऑपरेटर्स नहीं कमाए होंगे, ऑपरेटर्स के बदौलत जो लोगों ने इसमें पैसा लगाया उन लोगों ने भी कमाया होगा, लेकिन अब तो ऑपरेटर्स निकल गए हैं और फंस गए हैं बेचारे आम निवेशक। देखिए हम गलती क्या करते हैं कि जब ऑपरेटर्स निकलते हैं तो हम भी समय पर निकल नहीं पाते हैं, हम फंस जाते हैं, क्योंकि पेनी स्टॉक में लग जाता है लोअर सर्किट, और जब लोअर सर्किट लगता है ना तो फिर बेच के निकल नहीं सकते हैं, हम फंस जाते हैं। तो यही गलती होती है पेनी स्टॉक में, दूसरा कोई नुकसान नहीं है। तो अब समझिए अब आगे करना क्या है। समझिए इसका जो सपोर्ट लेवल है, पहला सपोर्ट लेवल है दस रुपया पैंतीस पैसा का। उम्मीद है कि यहाँ तक शेयर प्राइस डाउन जाने के बाद सपोर्ट लेके फिर ऊपर उठेगा। अगर यहाँ तक भी नहीं ठहरता है तो दूसरा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है पाँच रुपये तिरानवे पैसा। यहाँ तक पूरा चांस है कि सपोर्ट लेके एक बार ऊपर उठेगा। होता क्या है कि कोई भी स्टॉक जब बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है तो थोड़ा तो टूटना स्वाभाविक है, टूटता है, लेकिन डायरेक्ट एकदम जीरो पर नहीं चल जाता है। पहला जहाँ जहाँ उसका सपोर्ट लेवल है वहाँ वहाँ पर ठहराव लेता है, तो यहाँ तक ठहरने के बाद ऊपर उठेगा। और रेजिस्टेंस लेवल है चौदह रुपये अठहत्तर पैसा। अब आप कहेंगे कि इसका रेजिस्टेंस लेवल इसके शेयर प्राइस से कम क्यों है? तो देखिए अभी तो आपको पता है कि शेयर प्राइस पाँच परसेंट के हिसाब से रोज़ नीचे की तरफ जा रहा है, तो अगले ट्रेडिंग सेशन में जब मार्केट ओपन होगा तो शेयर प्राइस तो डाउन ही जाएगा, डाउन जाएगा तो इससे नीचे भी जाएगा। और मैंने जैसा कहा कि आ सकता है दस रुपया पैंतीस पैसा तक, और यहाँ पर सपोर्ट लगे जब शेयर प्राइस ऊपर उठेगा तो अधिकतम चौदह रुपये, अधिकतम नहीं मान के चलते हैं शॉर्ट टर्म टारगेट इसको चौदह रुपये अठहत्तर पैसा तक जा सकता है। हालांकि इस बात को आप भूल जाइए कि जब सपोर्ट लेकर ऊपर उठना शुरू होगा तो फिर से अपने इकतीस रुपये पचास पैसा का हाई तक पहुंच जाएगा। ऐसा अभी निकट भविष्य में होने नहीं जा रहा है, क्योंकि अभी अभी तो डाउन होना शुरू ही हुआ है। समझिए कि चार माह से शेयर प्राइस ऊपर जा रहा था तो कम से कम दो माह नीचे भी जाएगा। इस बात को आप मान कर चलिए, मेरी बातें आपको कड़वी लग रही होंगी लेकिन यह बात सच है। अब समझिए फंडामेंटल देखते हैं कि फंडामेंटल कितना कंपनी का मजबूत है। समझिए कर्जा कंपनी के ऊपर बिल्कुल नहीं है, एकदम डेब्ट फ्री कंपनी है। और रिजर्व है इसके पास चार करोड़ सैंतीस लाख का, तो ये तो बहुत अच्छा है कि कर्जा भी नहीं और कंपनी के पास रिजर्व भी है। अब यहाँ समझिए कंपनी के अभी क्वार्टर फोर के नतीजे आने बाकी हैं, लेकिन क्वार्टर थ्री तक का हाल देखेंगे तो क्वार्टर थ्री में इसका जो रेवेन्यू है बढ़ा था। क्वार्टर टू में इसको चौंतीस लाख का सेल्स हुआ था, जो क्वार्टर थ्री में बढ़कर तैंतालीस लाख का होगा। यह एक प्लस पॉइंट दिख रहा है। लेकिन यहाँ आप देखेंगे इसका जो प्रॉफिट है क्वार्टर टू में बीस लाख का हुआ था और क्वार्टर थ्री में कम होकर अठारह लाख का रह गया। ये बात समझ में नहीं आता कि जब रेवेन्यू बढ़ा है तो इसका प्रॉफिट भी बढ़ना चाहिए, क्योंकि इसके पास कर्जा भी नहीं है। अगर कर्जा होता तो मानते कि कंपनी को जो सेल्स हुआ उसमें से इसने अपना जो पैसा है कर्जा चुकाने में कुछ खर्च किया है, लेकिन यहाँ तो कर्जा नहीं, इसके पास ऑलरेडी कैश पैसा है और उसके बावजूद कंपनी का प्रॉफिट कम हो गया है। तो कहीं ना कहीं डाउट होता है। पेनी स्टॉक के जो बैलेंस शीट होते हैं उनमें जब इस तरह के गड़बड़ दिखते हैं तो मैनिपुलेशन होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता। अब समझिए इसका बुक वैल्यू एक रुपये छियालीस पैसा, ये काफ़ी बढ़िया है क्योंकि पेनी स्टॉक का बुक वैल्यू एक रुपये से अगर अधिक होता है तो उसे अच्छा माना जाता है। और आर ओ ई देखेंगे तो पेनी स्टॉक का आर ओ ई कम से कम सात आठ परसेंट से अधिक होना चाहिए, लेकिन इसका आर ओ ई बहुत कम है। आर ओ सी ई भी चार पॉइंट एक तीन परसेंट है जो बहुत कम है। आर ओ सी तो कम से कम दस परसेंट से अधिक होना चाहिए, तो यह भी कुछ खास अच्छा नहीं है। यहाँ देखेंगे प्रमोटर्स की हिस्सेदारी है जीरो पॉइंट नौ जीरो परसेंट, मतलब प्रमोटर्स हैं ही नहीं। तो जब प्रमोटर्स नहीं है तो ऑपरेटर्स इसमें आसानी से हावी हो जाएंगे और पब्लिक की हिस्सेदारी लगभग निन्यानवे पॉइंट एक दस परसेंट के आसपास है, मैक्सिमम हिस्सेदारी पब्लिक लेकर बैठी हुई है। इसके अलावा सबसे जो बुरी बात है कि कंपनी अभी एस एम लिस्ट में है, अभी ये एस एम स्टेज वन में है। सेबी किसी स्टॉक को एस एम लिस्ट में तभी डालता है जब उसका शेयर प्राइस कुछ और बोल रहा हो और फंडामेंटल कुछ और बोल रहा हो। एक बार एस एम लिस्ट से बाहर आने दीजिए और थोड़ा कंपनी का फंडामेंटल इंप्रूव होने दीजिए, फिर कंपनी ऊपर जाएगी और फिर से निवेशकों को अच्छी कमाई कराएगी। इसलिए अगर कोई नया व्यक्ति इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो उनसे मेरा रिक्वेस्ट रहेगा कि प्लीज़ आप कोई दूसरी कंपनी देख लीजिए। अब ये कंपनी जितना कमा कर देना था उतनी कमा कर दे चुकी, अब हाल फिलहाल में निकट भविष्य में कंपनी इतनी रिटर्न नहीं देने जा रही है। कोई दूसरा पेनी स्टॉक ढूंढिए और जो लोग पहले से इसमें इन्वेस्टमेंट करके बैठे हुए हैं अगर प्रॉफिट में है तो अब भी निकल जाइए, नहीं है तो ज़्यादा इंतजार मत कीजिए, धीरे धीरे आपको अब इसमें लॉस ही होगा। उम्मीद करता हूँ यह जानकारी अच्छी लगी होगी, मेरी बातें आपको समझ में आई होंगी। अगर मन में कोई सवाल है, कोई कन्फ्यूजन है तो हमसे comment में जरूर पूछिए, मैं उसका रिप्लाई दूंगा। पर्सनली मुझसे जुड़कर बातें करना चाहते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।